तप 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 शुरू करना चाहता हूँ थोड़ा सा मन दे दीजिएगा हिंदुस्तान में जिस तरह से पढ़ने की आदत पढ़ गई है मुझे लगता है कि अगर बनारस न उस तरह से नहीं सुना तो मेरी सारी उपलब्धियां फिकी पढ़ जाएंगे चार पंक्तों शुशू करता हूँ दोस्त सुनना बहुत अच्छा है मीठे बोल बोलो सुनना साहिबो बहुत अच्छा है मीठे बोल बोलो प्यार से बोलो अदू से यार से अदू माने दुश्मन अदू से यार से बंदे से या सरकार से बोलो शेर बोलो शकर बोलो मगर यह ह तो ऐहीं है ग राइस सियास कि किसे न में जाने वालों का संवान करने की जरूवत क्या वो तो वेतन केलिए जाते हैं हमारे मंच के किसी बड़े विक्ति ने कहा कि नेता जी आपके वरतनी ठीक नहीं है आपका व्याकरण ठीक नहीं हो अगर मेरे मंच के बड़े कभी की उठीपणी आपको सड्डीक लगे दोनों हाथ उठा करके तालिया देना किसी ने कहा सेना के जवान को सलाम क्यों करें किसी शहीद को नमन क्यों करें ये तो वेतन के लिए काम करते हैं जवाब दिया गया नेता जी आपकी वरतनी गलत है व्याकरण गलत है एक मात्रा कम कर लो सेना में जाने वाले लोग वेतन के लिए नहीं वतन के लिए काम करने जाते हैं बहुत अच्छा है वा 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 परीना एडी से निकलता है तब जाकर सेना में जगे इस चार सोच कर जाते हैं और अगर आप लगे बनारस को लगे कि हाँ सैनिक बेटों के मन्की है भावना है तो एक बार भारत माता की जो मैं वहाँ तक से सुनना चाहता हूँ, मुझे खोल दीजिएगा एक बार अच्छी कविताय सुना करके जाऊँगा, सुनिएगा, चल के सरहत पे, कभी बर्फ पे लेटा जाए, सिर्फ इतना सा मेरा खाब है मेरे मौला, मौज जब भी हो तिरंगे में लपेटा जाए, क्या बात है वाँ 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 जीवन पोथी के हर पन्ने पर अभिमान लिखा निकला क्या है सैनिक का जीवन जीवन पोथी के हर पन्ने पर अभिमान लिखा निकला और रत की बूंद बूंद पर बस बलिदान लिखा निकला जिसम हटा कर जब शहीद का देखा हमने परवत की शेथ बर्फ पर लाल लहू से हिंदोस्तान लिखा निकला शेथ बर्फ पर लाल लहू से हिंदोस्तान लिखा निकला क्या है कविता क्या पढ़ने की जरूरत है इन मंचों पर जब शहीदों के सम्मान करने चलते हैं कि भारत की आरती में भारती की आरती में दीपक से दमक उठे शब्दों के प्रशून देश माता पर चढ़ाओ तो भारती की आरती में दीपक से दमक उठे शब्दों के प्रशून देश माता पर चढ़ाओ तो इसको छोड़ता हूँ यहीं पर कविता सुरू करता हूँ सुनियेगा आज जैचंद नहीं कोई फिर फंद नहीं हिंदुों से कृष्ण और राम मांगता है देश शेहर सरदारों के घरों से भी सुनो जी आज बेटा भगस सिंग सा लिलाम मांगता है देश जात के लिए भी नहीं तात के लिए भी नहीं देश के लिए ही बस काम मांगता है देश अरे एक नाम बोलता हूँ और सलाम चाहता हूँ मौमिनों से अब्दुल कलाम मांगता है देश बहुत बहुत अभी नंदन मेरे भाई सुनियेगा मैं आ रहा हूँ धिरे देरे अपने ट्रेक पर एक चार बंक्तियां और सुनियेगा देश में वो देश भतिका उबाल दीजिये मा मुझसे किसी ने कहा या मंच पर अजे भाई ये सिर्फ कवी सा मेलन नहीं है ये एक मिशन है ये एक मन है जिससे हमारे युवाओं के अंदर वो भावना पैदा हो सके कि वो देश पर ने उच्छावार हो सके तब पढ़ता हूँ आज जैचंद नहीं निता जी आपको मैं बारें बार नमन करता हूँ जिस वेश में आप बैठें मुझे लगता है कि इस कविता को सुनाने के लिए आपसे बड़ी अश्रोता नहीं होगा नमन करता हूँ सुनिएगा देश में वो देश भक्ति का उबाल दीजिए मा देश प्रेम की दिलों में जौन लगने लगे कर्म से प्रचंड और धर्म से अखंड आज हर युवा ही लाल बाल पाल लगने लगे बैतियों को शक्त का वो बीज मंत दीजिए की वह्षियों को काली का कराल लगने लगे और ऐसी वीरता प्रदान कीजिए सुतों को मात बच्चा बच्चा अंजनी का लाल लगने लगे क्या बात है बच्चा बच्चा अंजनी का लाल लगने लगे आज सिंगनी माताओं से ये आशीश मांगता हूँ हर कविता के बदले केवल ये बक्सीश मांगता हूँ वीर सिपाही जैसा जीवन सच्चा नेक मांगता हूँ हर मांसे भारत की खातिर बेटा एक मांगता हूँ दो मैंसे तुम एक को SP या DM बना देना और अगर वो बनना चाहे तो CM बना देना लेकिन दूजापूत भारती की ततिमा का जेवर हो चिंतन से वो भगस सिंग हो और करनी से शेकर हो शैशो से ही देश भक्ति देना तुम उसको घुटी में अमर सहीनों के इस मारक पर ले जाना छुटी में उस मजार से मिट्टी लेकर उसको तिलख लगा देना पाटी पूजन वाले दिन वंदे मातरम लखा देना पाटी पूजन वाले दिन वंदे मातरम लखा देना अरे जिसे प्यार हो इस मिट्टी से एक बार निवेदन करता हूँ जितने लोग बैठे हुए हैं जिसे प्यार हो इस मिट्टी से बस वो ही बाजू खोले एक बार हाथ गगन के और उठा लीजिए निवेदन करता हूं मन बना दीजिए जिसे प्यार होड़े इस मिट्टी से बस वही बाजू खोले और गगन की और उठाकर भारत मा के बहुत बहुत अविनंदन एक छोटी सी कविदा दादा आदेश हो दुद्ध हमारे समाज का सना भारतन धर्म का वो गौरव वह हिंदुवा सूरज जिसने मुगल सत्ता के खिलाफ अकेले खड़े होकर उसको चलोती दी भारत के स्वाभ्यमान का वो अदम में प्रतीक महाराना प्रताप और उसका वो अश्व शेतक दोनों को नमन करने की एक कविता पढ़ना चाहता हूं अगर आपके आदेश मिले तालियों के रूग में तो मैं जरा मन से पढ़ पाऊंगा इतियासकारों ने लिखा कि भारत के बहुत से युद्ध ऐसे थे जिसमें घोड़े पर बैट कर शेरों ने युद्ध लड़े बहुत से युद्ध ऐसे हुए जिसमें घोड़े पर बै पानी है बनास का इस पानी से तुम तनमंध हो लो थोड़ी आवाज बढ़ा दे भाई थोड़ा इको भी दे दे इसे पानी है बनास का इस पानी बनास एक नदी है जो मेवार के राजिक से के बीच से होकर के बहती है उसी पानी से बना हुआ पिंड महाराना प्रताप अगर आप उस भावना से जुर सके आपके अंदर कहीं महाराना प्रताप और ये तक का शौरिक खॉल उठा तो निश्चित रूप से मैं दावा करता हूँ कविता आपको पसंद आएगी निवेदित करता हूँ बहुत भी नमरता के साथ सुनियेगा पानी है बनास का इस पानी से तुम तन्मन धोलो इस बहादुरी की धर्ती में तुम पौरुश की फसले बोलो तुम बीर पत्र हो वीरों के वीरों जैसे निर्भे डोलो बस एग धर्म है देश भर्ती तुम उसके अनुयाई हो लो है प्यार अगर इस धर्ती से तो फिर तौनों बाजू खोलो राला चेतक के साथ साथ भारा रादा की पहला बंदने में दिद करता हूँ जो सूरच के आगे चलता वो उस रतकाह कवया था जो ना डूपती जाती थी वो उसका धबल खिवया था उस नर नाहर ने मात्र भूमी का पूरा कर्ज उतारा था राला प्रताब मेवार गगन पर चमका एक सितारा था ये उदाई सिंग राला का सुथ पच्पन से ही अभिमानी था आकाशी विद्धुत्सा चंचल ये चक्रवाग तूफानी था जो जल्म लिया अंजनी कोक से वीर व्रती हन बनता ने वैसे ही सिंग जना था ये सिनी बाई जी जै बनता ने बाद अच्छा है वावावावा नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था नेत्रों में प्रबल प्रभंजन था माधे पर सूर्य चमकता था अंतस की आभा से मानो पूरा ही पिंड दमत्ता था जो बाल भासकर भोर प्रहर से प्रतिछन बढ़ता जाता वैसे ही ये मेवार भूमी का सूरज चरता जाता है जैसे जैसे भुझदंडों की मचलियां अकडती जाती थी वैसे वैसे मेवार भूमी की चिंता बढ़ती जाती थी ते चंद बिभीशर जो खुद ही गदारी का विष्ट होते थे ये एक समय की साजिस थी इस साजिस के साख्शी हो लो राना चीतक की साथ साथ भारत माता की ये बोलो द्रस्ट देखिएगा हल्दी घाटी का मुगलों की राजा अकबर ने शडियंतर रचा आघाती था लेकिन प्रताप का तेवर भी तेजाबी था प्रति घाती था अकबर ने राजा मान सिंग को सेना पती बनवाया था रजपूती सेना के खिलाफ रजपूतों को भलकाया था रणछेक्र बनी हल्दी घाटी चतुरंग शत्र अनियडी हुई उसके खिलाफ थी राणा की बलिदानी सेना खड़ी हुई इस बीच युद्ध का शंक बजा रणडोल बजे मिर्दंग बजी घरियार बजे घंगनन घंगन जुच्छारू युद्धक जंग बजे बज़ उठी तेग तरवार बजी मुगदर बर्ची करवार बजे बंदुकों की सहनाई संग तोपों के मुखा सितार बजे दो धारी बाजी खंड खंड चुरिया चंचंचंचंचाप बजी जन जन जनाग जन चंद हास दुस्मन की गरदन नाप बजी धनसों की डोरी धन धन और तीर बोलते संद संद गोडों की घंटी तंड तंड हाथी का घंटा घंड घंड अरे सिर्क कट कर गिर जाते थे पर लो मुझे लग रहा है भी आप कविता से जुड़े नहीं है कि एक पंक्ती पढ़ता हूँ फिर से परिक्षा लेता हूँ सिर कटकर गिर जाते थे पर लोथे ही आती रहती थी और कहीं विलगधर से होकर बस बाजू लगती रहती थी जिसको भबोर देता चेतक उसका बखतर कर जाता था जिसको भाला खुच जाता था गुबारे सा भड़ जाता था वो नीले घोले का सवार पंक्ती समान ने ना वो नीले घोले का सवार तूफान दिखाई देता था जे सोर निकल जाता चेतक शंशान दिखाई देता था तप तप पाक तप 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 karate पंचाव खनाई देती, चेतक दिखता थोड़ी न था बसबसराः खनाई देती थी बात है वाँ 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 कितर द्रण किया है वाँ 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 अच्छा वाँ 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 लोथे ही अरती रहती थी कहीं मिलक धरसे होकर बस बाजू लड़ती रहती थी जिसको भगोर देता चे तक उसका बख्तर कर जाता था जिसको भाला गुष जाता था गुबारे सब फट जाता था वो नीले गोले का सवार तूफान दिखाई देता था जिस ओर निकल जाता चे तक शम्शान दिखाई दे देखो अपनी आखे खोलो राणा चेतक के साथ साथ बारत माता की भैरों बन गया तुशूल और दोधारी चंडा बन बैठी पिराच भीज बन गया मुगल दोधारी चंडा बन बैठी बैरी को तक छक्षे प्रताब फुण्कार बन गया थाचे तक ती सूखी घास मुगल सेना अंगार बन गया थाचे तक पंक्ति समाल ले ना फिर इम्मत करता हूँ ती सूखी घास मुगल से ना अंगार बन गया ठाचे तक मुगलों की अभिमानी घुड़की सुनना मेरे भाई मुश्री मुगलों की अभिमानी घुड़की पल में पुकार हो जाती थी जब तक वो अल्ला कहते थे तल्वार पार हो जाती यह तो राना प्रताप का वंशच खुदे ही लग रहा है बैरी को तच्छत थे प्रताप पुंकार बन गया था चेतक थी सूखी घास मुगल सेना अंगार बन गया था चेतक मुगलों की अभिमानी घुरकी पल में पुकार हो जाती थी जब तक वो अल्ला गहते थे तल्वार पार हो जाती थी बैरी के सर पर था चेतक हाथी के उपर था चेतक आखों के आगे था चेतक छाती के भीतर था चेतक चल में चेतक, छल में चेतक जल में चेतक, बल में चेतक, नोहू की नदिया बहती थी, नदिया की कल-कल में चेतक, पानी पर चेतक दोड़ रहा, चेतक चलता अंगारों में, वारी पर चेतक डोल रहा, चेतक गुश गया विचारों में, अरे राना पर होता वार अगर, दादा कविता के पार्खी बठे ह यहां तक चल कर गया है सब्तर वर्ष की अवस्ता में पराम करता हूँ परनारस को जो कविता सुनना जानता है रारा पर होता वार अगर तो तुरच छुकाई देता था यदि यहां डूप जाता चे तक क्या बात है वार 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 राना पर होता वार अगर तो तुरत छुकाई देता था यदि यहां डूप जाता चेतक तो वहां दिखाई देता था मेवार भीजे के रस्ते में खुद का तन रोडा बना दिया पंती फिर समाला मेवार भीजे के रस्ते में खुद का तन रोडा बना दिया शेतक योग्ता बन गया और मुगलों को गोड़ा बना दिया साथ नीदेरा आप लोग साथ नीदेरा बनारेस दोना हाथ उछाकर भारत माता की नवापारवतरी पते गंगा मया की बैरी को तक्षक थे प्रताब फंकार बन गया था चेतक थी सूखी घास मुगल सेना अंगार बन गया था चेतक मुगलों की अभिमानी गुण की पल में पुकार हो जाती थी जब तक वो अल्ला कहते थे तलवार पार हो जाती थी हाथी के सिर पर था चेतक, बैरी के ऊपर था चेतक, आँखों के आगे था चेतक, छाती के भीतर था चेतक, पानी पर चेतक दोड़ रहा चेतक चलता अंगारों में, वानी पर चेतक डोल रहा चेतक घुज गया विचारों में, राना पर होता वार अगर, तो तुरत अबात है वाब होगा बाझ जेतक कहता रर्चंडी से और फी जो भाशानी चैक्षाओं नीचले अपना क emergencies जो राला चेतक के सासा बारत मता की मैं हुआ थी बाग मुक्त नीली आंधी नीली रंग का था चेतक जो नजवान दोस्तों ने उसका चित्र ना देखाओ इतिहास नि पढस्ني पढम बताने की कोशिश करता हूं थी बाग मुक्त नीली आधी मर्जी से पाउं उठाता था रा के एक इशारे पर चेतक फौरन मुड़ जाता था बैरी सेना के सागर में चेतक तैराकी करता था जाते जाते मुड़ जाता था बेहच चालाकी करता था अरे जिसकी चाती पर चेतकी तगड़ी टापे पड़ जाती थी उसके सीने में फाले से दोनों तंड़ए गजाती थी था तभी अचानक पंटि फिर समालना था तभी अचानक मां सिंग हाथी अथवार नजराया वोड़ा के संचेतकी भी आपों में खूम उतराया गब्दाः ठेजा पूर्ड हुए सब बाप तुम्हारे लगते हैं तु भूल गया रणकोशल में हम बाप तुम्हारे लगते हैं तु भूल गया रणकोशल में हम बाप तुम्हारे लगते हैं बहुत आवार पूरा सदन हाथ उठाके एक बार तालियां बजाके अभिनन्दन करें अजय इंजाम जी का बहुत शामदार कावेपाट राना के संचेतक की भी आँखों में खून उतराया राना कोई कौतुक करते इससे पहले वह घून गया अगली टांगों का प्रवल भार हाथी का मस्तफ चून गया आगात असुका भारी था सहकर हाथी लड़कणा उठा इतने में राना का भाला विद्दुच जैसा गड़ग अन्दकार में जैसे कोई भोड उता आगे करुणा का स्वागर है कि जो अन। बहुत शानदार कविटा वा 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 अंतिम बंद पढ़तां विदा लुगा मन के साथ विदा कर देना बनारस ने जो इसने दिया जिन्दगी पर भूलूँगा नहीं सुग्दे भाई सुनियेगा अंतिम बंद सुनियेगा साथ दीजीगा राणा के प्रबल प्रहारों का न तोड दिखाई देता था न हल्दी घाटी में चेतक का जोड दिखाई देता था संख्या बल में अकबर का गल राणा के दल से भारी था हचारों घाउ लगे थे पर राणा का हमला जारी था घिर गया स्रगालों में नाहर राणा को संकट भूच गया पर एक लिंग का हदी भूट गोधारी देकर चूच गया इतने में ज्छाला पहुँचे जाला और राणा का विग्रे एक जैसा था जब एक जैसे वर्दी पहल लेते थे सेनिक वर्दी तो कोई अंतर नहीं कर पाता था इतने में जाला पहुँचे बोले राणा प्रस्थान करो तुमसे कल को आशाई है कुछ उसका भीतो धरन करो राणा बोले राण में जाला मैं इंच इंच कट सकता हूँ पर पैच भवानी तुल जाकी मैं कभी नहीं हट सकता हूँ तब एक लिंग का नाम लिया दे घोर सपत जाला बोले दुश्मन का वार लिया खुद पर भोका लतपत जाला बोले इनको मैं धूल चता दूँगा देखो तुम कल के मंगल को जाला ने कसम दिलाई तो राणा चल निकले जंगल को बढ़ते बढ़ते राणा मग में 21 गज का नाला आया चेतक का तंधा लस्त पस्त लेकिन जैसे ज्वाना आया अपनी पूरी ताकत समें राणा की रच्छा करने को अंतिम छलाई उस नील अश्वने स्वाम भक्ति का पाठ सभी को सिखा दिया करवट लेकर बेजान चीश ब्राणा चरणों में टिका दिया चेतक मेरे बेटे भाईया हाला वीर चीचकार उठा चेतक को बाहों में भरकर वो घायल शेर पुकार उठा चेतक तेरी बलिदान कथा हिंदोस्तान भी गाएगा गाएंगे शाम नराइन भी हर नौजवान भी गाएगा गाएंगे शाम नराइन भी हर नौजवान भी गाएगा अंजाम अजय की बिंती है गंगा मिया की सौगंध है अगर देशबक्टी मन्में हो तो आखरीबार अपर कर लेना अन्जाम जए की विंती हैं अब तो दौनों बाजु खोलो यह अ सब देखेस के साथ भारत मता की 108 कि बहुत हैं बहुत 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 साथ बाद बनारस आपके चरणों में अपने माथा टेका करना मन करता हूं